ही जाननी लगे च्छोटी बांड को लेका गया छोटी जोटे के लिए चोठ पूर गया तो उदर से लोट रहा था, तो एक चोठ पूर में प्राथ मिजिएगा तो उस परिवार के लिए उनका सोना जैसा बेटा जो गया है उसको नहीं लोटाया सकता है, इसलिए हम सरकार से मांग करते हैं, कि कम से कम पचास लाख मुआजा दे, और उस परिवार म मुखिया यही थे परिवार को यही चलाते थें देखिए इनकी बहन है किस तरीके से रोब लख रही हैं आपको वीडियो में भी दिख रहा होगा जन सुराज के जिलाद है अंतखाब जी हैं बिलकुल लगे हुए हैं सुरू से ही एक्टिव थें जी क्या कहेंगे अरे परसास पता है डॉक्टर रामा जी चौधरी से सौ कदम पूरब डॉक्टर कॉलिनी सिवान अधिक जानकारी के लिए नीचे दिये गए नमबर पे कॉल करें कि पिछले दिनों बिहार नेकता परतिपक्ष ने 17 हत्याओं का ट्वीट किया लेकिन वो तो बिहार की घटना है मैं सिवान में देख रहा हूं कि तरवारा में दिन्दहाडे हत्या हो रही है महराजगज में हत्या हो रही है और आज सर्याम जीस तरीके से सिवान में हत्या ह इसे साफ लग रहा है कि विहार का प्रशासन, पुलिस प्रशासन पुरी तोर पे फेल हो रहा है, सरकार बिल्कुल तोर पे फेल हो चुकी है और अपराधी बेलगाम हो रहा है, हर आदमी के जान असुरक्षित हो गया है, मैं सबसे पहले तो ये गोल्डेन पासवान की जो हत् इस हत्या पर दुख व्यक्त करना चाहता हूं और इनके प्लित परिवार को दूख बरदास्त करने को साहस मिले इसकी कामना करना चाहता हूं इतना भयानक दूख है इस परिवार को इतनी बड़ी पीड़ा है जिसको मतलब कुछ किसी भी तरीके से उसको जो है रोका नहीं जा नोकरी करके अपने परिवार का भरण पोशन कर रहा था मा मजदूरी करके बच्चे को पाल करके पढ़ाई लिखाई और आगे नोकरी में लेकर के अपने पिता के जगा पर उनकंपा में उनकी नोकरी हुई अब बताइए ऐसे लोग जिनसे किसी की कोई दुश्मनी नहीं है और उतीन दहाडे हत्या कर दिया जाता है यह बहुत दुखत घटना है और बिहार सरकार के उपर एक बड़ा कलंक है मैं मांग करना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से कि निश्चित तोर पे इस घटना के न्याइक जाच होना चाहिए और जाच करके जो अपराधी है उ सजा मिलनी चाहिए पिरित परिवार को अब तो पैसे से तो नहीं दिया सकता लेकिन कम से कम सरकार ऐसे लोगों को परिवार को पचास लाक रुपे मुआउजा दे और इनके जगह पर दूसरे परिवार के सदस को नोकरी दे और भी जादे से जादे जो सहायता हो सके मिलना जब हम लोग यहां आए हैं तो लोग यह कह रहा था कि जब हम लोग अस्पताल में लेके जा रहा थे तो डॉक्टर इसको एक्सिडेंट साबित करना चाह रहा था लो तो आपको क्या लग रहा है कि यह अस्पताल के जो लोग है और प्रसासन है इसको लिपा पोती करना चा किया गया अब किसकी गलती है तो मैं नहीं कह सकता हूं लेकिन ये पहले परचार हुआ था कि एक्सिडेंट ही हुआ है और मैं ये भी सुना कि वहाँ जो लोग रोड जाम करके कुछ न्याय की मांग कर रहे थे तो ये जेन्मीन था एकदम बिल्कुल जो है स्वभाविक प्रक जाए आप राधियों पर करवाई करें तो आप राज रुकेगा आज मालेते जिस तरीके से गोल्डेन की हत्या हुई है क्या कहाया सकता है कि अगर परसासन निशी रूप में रहा तो किसी की भी हत्या किसी की जान सुरक्षित नहीं है निशी तोर पर रोक लगना चाहिए अगर आप लोग कहेंगे तो और बड़ी मांग के लिए हम यहां पर आड़े जाएंगे जाएंगे जमीन पर हमको कोई धीकत नहीं है लेकिन उन सब लोगों ने एक सामती बनाई कि नहीं डिस्पोज किया जाए और लास का पोस्ट मेडम हो और आगे की परकिरिया हो तो उन्होंने कहा कि हम जल्दी से जल्दी कुछ बेदन करेंगे इसका स्वासन दिया और जो हमको जहां तक पता है कि एक दलित की हत्या में कल्यान विभाग से आठ लाक रुपे की मौजा मिलते हैं यह कोई इसके लिए कीमत नहीं होती है उसको तो लाखो मने करोड रुपया भी दीजिएगा तो उस परिवार के लिए उनका सोना जैसा बेटा जो गया है उसको नहीं लाट आया सकता है इसलिए हम सरकार से मांग करते हैं कि कम से कम पचास लाक मौजा दे और उस परिवार में जो नए लोग हैं उनके नोकरी दे बहुत बहुत शुक्रिया चलिए बिलकुल देखिए दिखाया जाए पोस्मार्टम के लिए लाया गया है और परिवार के मुख परसास्तों का फेलियर है बिहार सरकार नितिस कुमार सी लगे हैं सरकार बचाने में जो तोड़के राजनीत में लॉइन और पूरी तरह फेल है अपराधी क्या मौनोबॉल यहां बढ़ा हुआ है बेचरा इंतहान दिर्वा का बहन कहा रहा था रास्ते में मार दिया गया किसी का जान का कोई कीमत नहीं यहां पर परसास्तों एकड़ूर यहां का पूरे बिहार का पाप एकभार उठाटिया चिंतटए ही सब कुछ हो रहा है गुंड़ा ही बेंग डोकेती सब हो रहा है पुरे डेली एकभार उठागे मिस्की दिया बना हुए है अपराधी कोन जेसे चुट काता है उसका भी डीटे लखा जाए, क्या करता है उसका भी हरकत दो निगा रखा जाए, जो जमीन माफियां है इस पो भी अफराध पड़ा हुआ है, इस पो भी कौंट्रोल क्या जाए तो उनकी बेहन कितना रो रही थी विरलख रही थी परिवार की मुखिया है ये अब कैसे क्या होगा आप जाहिए सी बात ही प्रसासन से यह मांग करेंगे इनके घर के लोगों को नोक्री मिले जो सरकार से प्रोधान जो है इनको मौजा मिलना चाहिए वे दली समाज से बेचा इनको मौजा मिले आएंके परिवार के लोगों के नोक्री मिले अब परसासन अपना थ्रोधा लॉइन ओर को चुस्तुस्त करें यह बहुत बुरा हाल है डेली हत्या डेली हत्या सुनने के मिलें अपने चोटी बाण को लेका गया चोड़ने के लिए चोड़पूर गया तो उदर से लोट रहा था तो एक चोड़पूर में प्राथिमिकी स्कूल है पुराफ साइड है उसको गोली मार दिया गया अच्छा कितना के संचना अब यह हम लोग तो एसपोर्ट में गया हुआ से देखे तो उसको हस्पीटल में लेकर आया लो उसक पार अचार ऐस ना में युट ऐस पिद्धानगे पास था खी तो वे यह हम ने कर तो ने करता ने कि अलुछ ने करता है वह युट ने करता है तो उसको रेंट प्रती हम अलब बढ यह बुआ करा. की शोनला कोड़ दो हो दो. अवे पुष्पाल के जवान करें, अज भीला दो ऐंपिछी ने भूछीज देबना. जोट्पूर